तो दोस्तों ठीक है भाई, हल्ला उल्ला मच गया, ओला का ये हो गया वो हो गया, इतने करोड़ की सेल हो गई, ये हो गया, ढिकाना पिकाना। लेकिन अब यहाँ पे कुछ अब सवाल आ चुके हैं जिनके आंसर अब ओला करने हैं, कुछ के जवाब आ भी चुके हैं, तो वही मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है तरुण, आप देख रहे हो EV Gyan. चलिए इस वीडियो करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले हमें देखने को मिलेगा यहाँ पे रोड टैक्स लग रहा है जो कि नहीं लगना चाहिए भाई, उससे प्राइस जो है बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। लेकिन एक चीज़ यहाँ पे मैं पब्लिक से भी एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आपको भी समझना पड़ेगा कि ये जो ओला ने प्राइसिंग बताई थी ये एक्स शोरूम प्राइस होती है। इसका मतलब ये होता है कि भाई शोरूम के पास गाड़ी जो होती है ना वो इतनी की होती है, इसके ऊपर और भी चार्जेस लगते हैं। तो बिल्कुल उस एग्जैक्ट प्राइस में तो आपको नहीं मिलेगा। आप सोच रहे हो कि एक लाख तीस हज़ार दे के मैं स्कूटर ले आऊँगा, तो ऐसा तो होगा ही नहीं, क्योंकि इसमें इंश्योरेंस ऐड होता है, उन्नीस बीस चार्ज और भी होते हैं, मतलब बिल्कुल एग्जैक्ट उस प्राइस में नहीं मिलता है। इंश्योरेंस इसका छः से सात हज़ार रुपये का है, तो एक लाख छत्तीस हज़ार का तो ये वैसे भी हो गया। तो ये चीज़ आपको थोड़ी बहुत समझनी पड़ेगी। इसके अलावा जो आर टी ओ चार्जेस हैं वो आपकी बात जायज़ है कि वो ज़्यादा लग रहे हैं, उसके वजह से जो प्राइस है वो बहुत ही ज़्यादा चली गई है। यूपी मैंने आई थिंक देखा था सोलह हज़ार समथिंग आर टी ओ चार्जेस ही था, जिसमें रोड टैक्स आपको दिख ही रहा होगा। तो यहाँ पर सैकड़ों लोगों ने पूछ मारा ओला से कि भाई बताओ यार ये कैसे लग रहे हैं भाई, इसका क्या रीज़न है और ये तो लगने ही नहीं चाहिए। तो बहुत टाइम बाद ओला का यहाँ पे रिप्लाई आया है। फाइनल रिप्लाई यहाँ पे ये है कि road tax and registration charges are subject to changes as may have notified by government from time to time, and we will provide you with a receipt of road tax and registration charges paid by us on the behalf of you. इनका मतलब यहाँ पे ये है सीधा सीधा कि अगर गवर्नमेंट इनसे लेती है रोड टैक्स तो ये आपसे भी लेंगे, और अगर नहीं लेती है तो फाइनल प्राइस जो होगा, जो अभी आप पैसे दोगे उसमें से घटा के बता देंगे, रोड टैक्स वहाँ से हटा दिया जाएगा। अभी ये इनका कहना है। आप में से कुछ लोग ये भी सोच रहे थे कि भाई हमने तो बीस हज़ार रुपये दे दिए, क्या उन बीस हज़ार में से हमारे कुछ वापस आएंगे? तो वो नहीं होगा। उसमें सीन ये है कि जो आपकी नेक्स्ट पेमेंट आएगी, जो आपकी जो बची हुई पेमेंट है वो जब आएगी तो उसमें से लेस करके आपको बताया जाएगा। तो ये अभी तक का ओला की तरफ से जवाब है। कुल मिला के बात यहाँ पे ये है कि आपको हो सकता है एक प्राइस रिवीजन देखने को मिले ओला की तरफ से, तो इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। और फिर भी आपके पास हमेशा से ही कैंसिलेशन का ऑप्शन है। अगर आपको रोड टैक्स ज़्यादा लग रहे हैं और आपको नहीं लेना तो आप टेस्ट ड्राइव लेके इसे कैंसिल कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात यह है कि अगर आपने इसकी टेस्ट ड्राइव ले ली और आपको कैंसिल करना है तो जल्दी से जल्दी कैंसिल कर देना, क्योंकि अगर ओला की फैक्ट्री से आपके नाम का जो स्कूटर है वो निकल गया तो ये कैंसिल नहीं होगा। इसके बाद एक सवाल आया था कि भाई मैंने बीस हज़ार भी पे कर दिया, मैंने अपना कलर ऑप्शन भी सेलेक्ट कर लिया, क्या मैं अब कलर मतलब दोबारा से चेंज कर सकता हूँ? तो उसके ऊपर भी ओला का रिप्लाई आया था कि हाँ आप कर सकते हो। जब आप मेन पेमेंट करोगे तो वहाँ पे आप पे ऑप्शन होगा कि आप कलर चेंज कर सकते हो। इसके बाद जो सबसे ज़्यादा चीज़ खली है यहाँ पे वो है इसकी डिलीवरी डेट्स। तो यहाँ पे बहुत से लोगों के साथ ये हुआ है कि उन्हें बताया गया था कि नवंबर दिसंबर में उनकी डिलीवरी डेट्स हैं, लेकिन कुछ टाइम बाद उसे ओला ने यहाँ पे बढ़ा दिया है, उसे जनवरी तक कर दिया है। मोस्टली के साथ ऐसा हुआ है तो उन्हें काफ़ी बुरा लग रहा है। कुछ के साथ ऐसा भी हुआ है कि उनको जनवरी बताया गया था, उसके बाद उसे दिसंबर कर दिया गया है। तो दोस्तों ये जो इन्होंने डेट्स बताई थी ना पहले, वो थी इनकी एस्टिमेटेड डिलीवरी। फिर ये थोड़ा एनालाइज करते हैं इनका जो भी एल्गोरिदम होता है वो देखता है भाई किसका शहर पास में है, जो भी इनके हब होंगे उससे कितना पास पड़ रहा है, वहाँ की रोड्स कैसी हैं, मतलब इनके लिए वो कितना रीचेबल है। तो जैसे अगर इनके सेंटर से कोई गाँव में जाना है तो वहाँ पे डेफिनेटली टाइम ज़्यादा लगेगा। तो यहाँ पे यही सीन है, जो मेट्रो सिटीज़ होंगी वहाँ पे थोड़ा जल्दी डिलीवरी मिल जाएगी। तो इसमें बुरा मानने वाली कुछ बात है नहीं, क्योंकि यार जब इतने सारे ऑर्डर आएंगे डिलीवरीज तो लेट होंगी ही। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ और अच्छी है भाई कि ओला ने यहाँ पे कंफर्म कर दिया था कि अगर किसी ने पेमेंट डेट पे अपनी जो पेमेंट है वो लेट कर दी या फिर उसका लोन पास नहीं हुआ तो उनका जो अलॉटेड स्कूटर है, जो मतलब उस कस्टमर को अलॉट हुआ था, वो किसी और को दे देंगे। तो यहाँ पे हमें डिले देखने को नहीं मिलेगा और ऐसा हो सकता है कि आपकी जो डिलीवरी डेट है उससे भी पहले आपको स्कूटर मिल जाए। और मुझे भी पसंद लगता है कि ओला अपनी तरफ से तो जल्द से जल्द देना चाहेगा, बाकी डिपेंड करता है कि भाई क्या कंडीशंस है उनकी, क्या वहाँ पे सीन सान बैठता है। अगला क्वेश्चन आता है यहाँ पे नेक्स्ट सेल कब होगी। तो आप में से बहुत से लोग होंगे जो भाई मिस कर गए होंगे, नहीं कर पाए बुक, तो आपके लिए जो नेक्स्ट सेल होगी वो भाविश अग्रवाल ने ट्विटर पे खुद बताई, वो है एक नवंबर की। एक नवंबर पे आप दोबारा से रजिस्ट्रेशन करोगे और इसे आप बुक कर पाओगे। तो एक नवंबर अब लगभग एक दो महीने बाद की डेट आ चुकी है। इसके बाद एक क्वेश्चन आता है कि भाई जो हेलमेट के चार्जेस है वो अलग अलग क्यों हैं। तो यहाँ पे इसके ऊपर ये अपडेट है कि जहाँ भी स्टेट में जो हेलमेट है वो कंपलसरी कर रखा है उस स्टेट गवर्नमेंट ने, तो वहाँ पे तो ये आपको देंगे ही देंगे। तो ये सारा डिपेंड करता है स्टेट गवर्नमेंट पे, जहाँ पे आप इस स्कूटर को ले रहे हो वहाँ की स्टेट गवर्नमेंट क्या कहती है। तो उन्होंने यहाँ पे क्लैरिफाई कर दिया है कि कुछ स्टेट ऐसी हैं जहाँ पे एक हेलमेट देना मैंडेटरी है, तो वहाँ पर ये एक दे रहे हैं जिसकी कीमत है साढ़े सात सौ रुपये, और कुछ स्टेट ऐसी हैं जहाँ पर दो हेलमेट देना ज़रूरी है, तो वहाँ पर ये तेरह सौ रुपये चार्ज कर रहे हैं। तो जहाँ पे साढ़े सात सौ लिए जा रहे हैं उन्हें मिलेगा एक हेलमेट, और जहाँ पे तेरह सौ लिए जा रहे हैं वहाँ पे मिलेंगे दो हेलमेट। इसके अलावा एक डाउट हो रहा है कि भाई मैंने सब कुछ कर दिया, मैंने पेमेंट वगैरह कर दी, लेकिन मुझ पर कोई भी ईमेल नहीं आया, ना ही कोई मुझ पर मैसेज आया। तो इसके लिए आप कर क्या सकते हो, आप जा सकते हो ट्विटर पे, आप अपना जो ऑर्डर आईडी उन्हें आप बता दो, वो वहाँ पे आपको रेजोल्यूशन दे देंगे। वहाँ पे वो लिख देते हैं कि हम जल्दी आपको आपकी जो डेट वगैरह है वो दे देंगे, आपकी कंफर्मेशन भी दे देंगे। यहाँ पे बहुत से लोगों ने ऐसा करा है और ओला ने उनके ऊपर रिप्लाई भी कर रखा है कि ऐसे ऐसे हम आपको रिप्लाई करेंगे। फिर अगला सवाल यहाँ पे ये आता है कि जो महाराष्ट्र गवर्नमेंट की तरफ से subsidy है वो तो यार काफ़ी ज़्यादा मिल रही है और हमें सिर्फ पाँच हज़ार रुपये दिखाया जा रहा है। तो इसके ऊपर भी ओला ने रिप्लाई करा है। रिप्लाई कुछ इस प्रकार है, Maharashtra government has notified the modalities for sanction and ये हार्ड सा word official incentive to OEMs and electric vehicle very recently. तो ये जो आप वर्ड देख रहे हो ना वेरी रिसेंटली, इनका मतलब ये है कि बिल्कुल अभी हुआ है और आपने देखा भी होगा जो पॉलिसी है वो इफेक्ट में अभी कुछ दिनों पहले ही आई है। तो यहाँ भी आपको कोई प्राइस रिवीजन देखने को मिल सकता है ओला की तरफ से। और लेकिन यहाँ पे ये भी सीन है कि जो subsidy है वो तो हमें खुद ही अप्लाई करनी है, जो कि मैं कहूँगा एक थोड़ा बेकार स्टेप लगा मुझे। एथर जैसी कंपनी ये है कि वो subsidy भी कह रही है हम खुद ही अप्लाई कर लेंगे, खुद ही ले लेंगे और आपका सारा काम करके दे रही है। ओला ने ये काम तो एक बढ़ा दिया है कस्टमर के लिए। तो मुंबई वालों का यही सीन है, इन्होंने बता दिया है कि वेरी रिसेंटली काम हुआ है, बड़े चेंजेस आए हैं, तो rest assured we will abide by the direction of the government.
तो यहाँ पे ये रिप्लाई हो गया इनका। इसके अलावा एक चीज़ और मुझसे पूछ जा रही थी कि भाई अगर हम इंश्योरेंस बाहर से लें तो वो इंश्योरेंस होगा कैसे? तो यहाँ पे ये होगा कि जो ओला है वो आपको आपका स्कूटर बता देगा कि भाई इसका ये वगैरह नंबर है, जब आप इसकी पेमेंट वगैरह कर दोगे, लेकिन आपको delivery नहीं देगा। delivery जब देगा जब आप इसका इंश्योरेंस करा लोगे। तो वो जो पीरियड होगा ना, जब आपको इसका स्कूटर का नंबर मिल जाएगा, तो ओला आपसे कहेगा कि भाई जाओ अपना इंश्योरेंस करा लो, और कराने के बाद जो इस इंश्योरेंस की आईडी वगैरह है, जो भी डिटेल है, वो ओला के साथ शेयर कर दो। उसके बाद ओला आपको स्कूटर डिलीवर कर देगा। तो कुल मिला के बाद यहाँ पे ये है कि जब तक आपके पास स्कूटर का नंबर नहीं आ जाता उसके बिना तो इंश्योरेंस होगा ही नहीं। और इसके बाद बात आती है कि भाई subsidy के लिए कैसे अप्लाई करें, हमें मिलेगी कैसे? तो subsidy के कुछ सेम ही सीन है कि भाई जब तक आपके स्कूटर का नंबर नहीं आ जाता, आपके पास स्कूटर नंबर ही नहीं है, तो आप subsidy अप्लाई कैसे करोगे? तो ये सब जो सीन है ये बाद के हैं, पहले स्कूटर आपके पास आ जाए या फिर उसका नंबर आ जाए, जब जाके आप subsidy अप्लाई कर पाओगे। और इंश्योरेंस भी जब ही करवा सकते हो जब आपके पास स्कूटर का नंबर हो। तो ये दोनों चीज़ रिलेटेड है स्कूटर के नंबर से। तो दोस्तों ये देखो जैसे सवाल जिनके यहाँ पे आंसर मिल गए हैं। अभी बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे भी हैं जिनके आंसर अभी आना बाकी हैं, उन्हें देखते हैं धीरे धीरे, जैसे ओला की तरफ से आएंगे हम आपको बताएंगे, क्योंकि यहाँ पे मैंने अपना कुछ भी नहीं बताया। यहाँ पे जो भी ओला की तरफ से रिप्लाई आ रहे हैं वही मैंने आपको स्क्रीनशॉट के साथ दिखाए हैं। इसी के साथ दिल्ली से जो भी है या फिर दिल्ली के आसपास से जो भी है जिन्होंने स्कूटर ऑर्डर कर रखा है एस वन या एस वन प्रो, अगर आपको जल्दी delivery मिल रही है तो आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो हम एक रिव्यू कर सकते हैं आपके साथ, मुझे भी सौभाग्य प्राप्त होगा आपसे मिलने का, तो दोनों मिलकर स्कूटर रिव्यू कर देंगे और लोग भी देख पाएंगे। तो दोस्तों कैसी लगी ये वीडियो, आई होप आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो उसे लाइक करना। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो।